हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Exam Master चैनल पर। और जी हाँ, बात करेंगे हम आपत्तियों की इस वीडियो में। देखिए, आज मैं आपको क्लियरली बताऊंगा किन किन प्रश्नों की आपत्तियां हम लोगों के द्वारा भेजी गई हैं और उनके साक्ष्य कहां से लगाए गए हैं, किन किन किताबों से लगाए गए हैं, किन पेज नंबर से लगाए गए हैं और क्लियरली आपको कितने नंबर मिलने वाले हैं, इन सारी चीज़ों की बात करेंगे इस वीडियो में। और इसके लास्ट में भी मैं आपको कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें बताऊंगा। तो सबसे पहले क्वेश्चन नंबर है एक, भारत में गरीबी का आकलन किस आधार पर किया जाता है। ये क्वेश्चन हम लोगों ने इस पेपर में से लगाया है, आप देख पाएंगे। ये भारतीय अर्थव्यवस्था का विकास, ठीक है, कक्षा 11 की ये पुस्तक है N C E R T की। इसमें आप पेज नंबर 67 देखेंगे तो आप पाएंगे दूसरे पैराग्राफ में कि हमारी सरकार निर्धन परिवारों की पहचान के लिए मासिक प्रतिव्यक्ति उपभोग एम पी सी ई मासिक आय के द्योतक के रूप में प्रयोग करती है। ठीक है, तो यहाँ पर इस क्वेश्चन में कॉमन नंबर मिलने के लिए गुहार लगाई गई है। दूसरी चीज़ अगर आप देखेंगे, जो अगला क्वेश्चन है, गरीबी की रेखा गणना करने के बाद श्वास छिद्र का उपयोग किसके लिए किया जाता है। तो दोस्तों यहाँ पर तिलचट्टा सही आंसर माना गया है और कई जगह मतलब देखा जाए तो अलग अलग मतलब प्रूफ लगाया गया है उसमें केचुए के लिए और मछली के लिए। ठीक है, मछली, केचुआ, इसके लिए आप जो किताब आपको देखनी है वो बेसिक शिक्षा परिषद की ही किताब है। उसमें कक्षा सात की बायोलॉजी की अगर पेज नंबर सैंतालीस पे आप देखेंगे तो आप प्राप्त कर लेंगे इसका साक्ष्य। दो दूसरा क्वेश्चन, हालांकि इस पर कॉमन नंबर मिलेगा, ये हंड्रेड परसेंट तय है, जिनका कम है वो मान के चले। केंद्रीय ग्लास एवं सिरेमिक अनुसंधान संस्थान, यहाँ पर इसके लिए केंद्रीय ग्लास के लिए कोलकाता को सही आंसर माना गया है, जो कि आपके चारों विकल्प में नहीं है। ठीक है, तो केंद्रीय ग्लास ये आप लूसेंट में भी देख सकते हैं या नेट पे भी सर्च कर सकते हैं केंद्रीय ग्लास अनुसंधान का। ये तीसरा क्वेश्चन है जिस पर आपको कॉमन नंबर मिल सकता है। एक क्वेश्चन है नाथ पंथ संप्रदाय के प्रवर्तक, तो ये नैतिक शिक्षा की किताब है, इसमें जो है मत्स्येंद्र नाथ और गुरु गोरखनाथ दोनों को बताया गया है। ठीक है, इसके बाद जो अगला क्वेश्चन है वो गाह पद में विभक्ति वचन के लिए इन्होंने साक्ष्य लगाया है। ठीक है, गा पद में क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन आप देख पाएंगे, तो इसके कॉमन नंबर के लिए बात की गई है। आप स्त्रीलिंग को देख लेंगे। ठीक है, इसके बाद जो अगला क्वेश्चन है, पढ़ने लिखने की अक्षमता, इसमें डिसलेक्सिया को सही माना गया इसके लिए कॉमन नंबर के लिए। और अगला जो क्वेश्चन है अंग्रेजी लैंग्वेज से है, अंग्रेजी भाषा से है। ऐसा करिए, मैं आपको दो पीडीएफ के लिंक दे रहा हूं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और कमेंट में। आप दोनों पीडीएफ को डाउनलोड करके देख लें। एक 31 पेज का है और एक 23 पेज का है पीडीएफ। इनमें आपको साक्ष्य भी मिल जाएंगे और क्वेश्चन भी मिल जाएंगे, तो आप इसके हिसाब से अपने सेट को सेट करके वो कर सकते हैं। ठीक है, भेज दीजिए। Thank you so much.